Hello everyone, welcome to Unacademy let's crack UPSC CSE Hindi. मैं Rinku Singh स्वागत करती हूँ आप सब लोगों का। तो रोज पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, डेली पढ़ाई नहीं होती है, बीच बीच में बातचीत भी कर लेना चाहिए। तो आज मैं आप लोगों के साथ जो बातचीत करने वाली हूँ कि आपकी डेली हैबिट्स क्या होनी चाहिए, आप किस तरह से आपकी डेली हैबिट्स होनी चाहिए, आप अपने दैनिक जीवन में कैसे आदत बनाएं जो आपको मदद करे, जिसकी मदद से आप UPSC CSE क्रैक कर सकें, IAS का परीक्षा पास कर सकें। तो इस पर बातचीत करेंगे, है ना। बीच बीच में बातचीत होते रहना चाहिए, क्योंकि आप रोज रोज जब पढ़ते रहते हो पढ़ते रहते हो तो फिर आप बोर होने लग जाते हो। बीच बीच में स्ट्रैटेजी क्लास बहुत ज़रूरी होती है और खूब प्यार मिला है मुझे आप लोगों का। जब भी स्ट्रैटेजी क्लास मैंने लिया है तो हमेशा ही आप लोगों ने हाथों हाथ इसको लिया है, तो इसलिए मैं आप लोगों से बातचीत करती रहती हूँ। मुझे लगता है कि हाँ, आपको मेरे सजेशंस, मेरी बातें आपको पसंद आती हैं, तो इसलिए मैंने फिर से ये क्लास शुरू किया है आप लोगों के लिए। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं Unacademy के बारे में कि ये इंडिया का लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म बन चुका है और डेली हैबिट बना लीजिए आप कि आपको यहाँ पर आकर पढ़ना है। डेली यहाँ पर आकर आपको कुछ टाइम बिताना है, क्योंकि यहाँ पर फ्री क्लासेस भी हैं और डेली यहाँ पर आकर आप पढ़ते हो। जब भी किसी टॉपिक पर क्लैरिटी नहीं होती, कंफ्यूजन होता है, तो उस टॉपिक को सर्च करके Unacademy से आप अपने उस टॉपिक को क्लियर कर सकते हो, ऐप पर भी और यूट्यूब पर भी। तो आप जो ऐप पर पढ़ते हो ना, Unacademy की जो ऐप पर पढ़ते हो, आपको पॉइंट्स मिलती हैं और वो पॉइंट्स जो है कई हज़ारों में हो जाती हैं। और जब आपको Subscription लेना होता है तो आपको उसका बेनिफिट मिलता है। कई स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मेरे थ्रू एडमिशन लिया है, उनका आठ हज़ार दस हज़ार रुपये तक कम हो जाता है, पाँच हज़ार छः हज़ार, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका कम हो जाता है उस पॉइंट से ही। तो आप ये भी अपना एक डेली हैबिट बनाइए, अननेसेसरी टाइम पास नहीं करना है। बट जब भी आपको किसी भी टॉपिक पर पढ़ रहे हो और उस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई क्वेरी आती है तो सर्च कर लो, और या फिर आप एक जो सीरीज कोई चल रही है अगर, तो उस सीरीज को ज्वाइन कर लो जिससे आपको बेनिफिट हो जाए। तो आप किसी भी तरह से तो Unacademy पर आप आते हो तो फिर आपको पूरी तरह सिस्टम में सब कुछ मिल जाता है। तो डेली लाइव क्लासेस, बहुत सारा प्रैक्टिस, पूरा का पूरा आपका स्ट्रक्चर्ड कोर्स जो है पूरा कंप्लीट होता है ये।
और आपको यहाँ पर लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। मेरे ख्याल से आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने कर लिया होगा इसको, नहीं किया है तो कर लो अपने प्ले स्टोर से, ऐप स्टोर से, और यहीं पर कोर्स सेलेक्ट कर लेना। और कोर्स सेलेक्ट करने के बाद जब आप जैसे UPSC CSE course select करते हो तो एडुकेटर्स दिखने लग जाते हैं। जो भी एडुकेटर्स आपको पसंद है उन्हें फॉलो कर लीजिए, फिर उनका नोटिफिकेशन आपको आने लग जाएगा। तो बहुत सारे एडुकेटर्स हैं यहाँ पर, हंड्रेड प्लस एडुकेटर्स हैं, बहुत सारी कोर्सेज हैं। और live class अगर लेना है आपको, पूरा बैच लेना है तो Unacademy every week new batches शुरू करती है, एवरी वीक शुरू करती है न्यू बैच को। तो आप इस तरह से आप बैच कोर्स भी ले सकते हैं। और हमारी कोर्स जो सब्जेक्ट वाइज हम लोग पढ़ाते रहते हैं तो आप हमारा भी ले सकते हैं, ठीक है। तो UPSC CSE के लिए Unacademy से बेस्ट कुछ भी नहीं है। दो तरीका है आने का, प्लस Subscription आप लेते हैं तो चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये में, चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये में आपका एक साल का है, और चौंसठ हज़ार आठ सौ में दो साल का, और ट्वेल्थ वाले जो अभी से तैयारी करना चाहते हैं इक्यासी हज़ार में तीन साल का। और मेरा ये कोड है RINKULIVE कोड के साथ आपको डिस्काउंट मिलता है। ईएमआई बहुत कम है, जैसे अगर क्रेडिट कार्ड से अगर आप लेते हो, ये एक चीज़ याद रखिएगा, ईएमआई क्रेडिट कार्ड से ही बनेगा, डेबिट कार्ड या एटीएम कार्ड से आपके नहीं बनेगा। तो चौंसठ हज़ार जो आपका चौंसठ हज़ार आठ सौ वाला जो दो साल का है, दो साल से कम क्या लेंगे आप, ये आपका सत्ताईस सौ महीने का जाता है, सिर्फ सत्ताईस सौ रुपये महीने का देंगे आप, और आप दो साल तक देते रहिए और आपका ये पूरा पे हो जाएगा और आप पढ़ते भी रहेंगे। इक्यासी हज़ार में आपका ये तीन साल का है। तो आप जैसे ही ये कोड यूज करते हैं, जैसे ये कोड यूज करते हैं आपका ये Subscription मिल जाएगा और टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और साथ में आपको मेरा साथ मिल जाएगा अपनी तैयारी में। आइकॉनिक लेते हैं तो मैं आपको पर्सनल कोच के तौर पर आप मुझे चूज कर सकते हैं। तो एक साल का है आपका बासठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये, इसमें भी पाँच हज़ार की ई एम आई जाएगी आपकी। छियानवे हज़ार तीन सौ है, इसमें चार हज़ार की ई एम आई जाएगी। और एक लाख छब्बीस हज़ार तीन साल का है, इसमें तीन हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये की ई एम आई जाएगी आपका मेरे इस कोड के साथ। तो मैं आप ई एम आई बहुत कम है, आप देख पा रहे हैं, दो साल का चार हज़ार आपका सिर्फ चार हज़ार तेरह रुपये, यानी चार हज़ार ई एम आई आपकी जा रही है सिर्फ। और आप एक कोच के साथ डिस्कस करते हुए, आंसर राइटिंग अपना चेक कराते हुए आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो बेस्ट है ये। आप लोग कहा करते थे कि नहीं मैम हमें पूरा कोर्स नहीं चाहिए, हमें तो सिर्फ ऑप्शनल का चाहिए, तो Unacademy ने अब सिर्फ ऑप्शनल के लिए भी शुरू कर दिया है। तो अब आप सिर्फ ऑप्शनल के लिए भी तैयारी कर सकते हैं हमारे साथ आकर। पब एड है, P S I R, psychology, sociology, geography, history, economics, anthropology, geology, agriculture, कृषि, mathematics, commerce, maths, law, management, Maithili साहित्य, हिंदी साहित्य, कन्नड़ साहित्य, अंग्रेजी साहित्य। तो इनमें से जो भी आपका ऑप्शनल है उसके लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy को। और इतना ही नहीं है, और भी जो भी आपके सब्जेक्ट्स होंगे वो भी आपको Unacademy पर मिल जाएगा। आप एक बार सर्च कर लेना, बहुत सारे ऑप्शनल कोर्सेज Unacademy पर हैं। तो सिर्फ ऑप्शनल की जो फ़ी है हमारी एक साल की चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये है। और अगर आप ईएमआई से पे करना चाहते हो तो सिर्फ दो हज़ार, सिर्फ दो हज़ार आपकी लगेगी अगर ईएमआई से पे करना चाहते हो तो। तो RINKULIVE मेरा कोड है, मेरे कोड को आप यूज करते हैं तो आपको मैं पूरी तरह से अपने एकदम प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष मार्गदर्शन में लेकर आपको स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए शुरू करते हैं कि आपकी डेली हैबिट्स क्या होनी चाहिए। कुछ ऐसी बातें होंगी जो आपने पहले भी सुनी होंगी, कुछ मैं नई बात बताऊंगी, कुछ चीज़ें आप सोचते होंगे, बस आपको क्या होगा कि आपको एक बूस्ट मिल जाएगा। तो देखो, सबसे पहले नंबर पर जो आता है, सबसे पहले नंबर पर, तो सबसे पहले नंबर पर आता है आपका लाइफस्टाइल। ठीक है, लाइफस्टाइल सबसे पहले नंबर पर आता है, मैं पहले नंबर पर उसको रखती हूँ। तो लाइफस्टाइल में क्या अच्छा, ठीक है, मतलब अच्छा खान पान, हेल्दी, हेल्दी और बैलेंस डाइट, हेल्दी और बैलेंस डाइट बहुत ज़रूरी है। समय पर सोना, उठना, तो मतलब आप ये समझ लो कि इसको हम ये टाइटल दे सकते हैं कि गुड लाइफस्टाइल, हेल्दी लाइफस्टाइल, इसको आप टाइटल दे सकते हो हेल्दी लाइफस्टाइल। तो हेल्दी लाइफस्टाइल में क्या क्या आ जाता है, इसमें क्या क्या आ जाएगा? तो पहले नंबर पर अच्छा खान पान आ जाएगा। अच्छा, कहते हैं ना कि जिस तरह की, मतलब भारत में शुरू से कहा गया है कि जैसा आपका खान पान होगा वैसा ही आपका व्यवहार होगा और आपकी सोच को भी ये प्रभावित करता है। इसीलिए हमेशा कहा जाता है कि सात्विक खाओ। सात्विक खाने के लिए कहते हैं लोग। आपको नॉनवेज पसंद है तो खाओ, लेकिन आप ये देखो कि कुछ भी गरिष्ठ नहीं होना चाहिए। आपको गरिष्ठ भोजन करोगे तो ये आपको क्या करेगा, आपके भीतर आलस, आलस पैदा करेगा, आलस पैदा करेगा, आपको नींद आएगी, तबीयत खराब होगी। कभी भी गर्म ठंडा आप करते रहेंगे आपकी तबीयत खराब हो सकती है। तो पहले नंबर पर।
पहले नंबर पर है ये, पहला नंबर पर है हेल्दी लाइफस्टाइल और उसमें पहले नंबर पर है अच्छा खान पान। तो सबसे पहले इस अपने हैबिट को सुधारिए और हम टेस्ट पर मत जाइए, स्वाद पर मत जाइए, सिर्फ आप वो खाइए जो आपकी सेहत को फ़ायदा पहुंचाता है। दूसरे नंबर पर समय से जगना, समय से जगना और सोना, ये भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, आप जैसे एक एक्सक्यूज रहता है आपका कि मैं रात में पढ़ता हूँ, रात में मैं जगता हूँ, सुबह उठने का मन नहीं करता, और अब तो सर्दियाँ आ गई, अब सर्दियाँ आ गई तो आपको और मन नहीं करेगा उठने का, और खुद को भी आप लॉजिक दोगे, अकेले रहते हो तो खुद को लॉजिक दोगे, खुद को एक्सक्यूज दोगे कि अरे मैं तो रात में जगा था। और पेरेंट्स के साथ रहते हो तो पेरेंट्स के को तो इजीली आप कहोगे कि मैं तो रात में तीन बजे तक पढ़ रहा था, इसलिए मैं ग्यारह बजे तक सोऊंगा। लेकिन कहीं से भी ग्यारह बजे तक सोना आपके लिए सेहतमंद नहीं है, ना सेहतमंद है और ना ही आपको वो फुर्ती से रहने देगा। मतलब आप पूरे दिन फुर्ती महसूस नहीं करोगे, ऊर्जावान महसूस नहीं करोगे अगर आप ग्यारह बारह बजे सोकर उठते हो। एक हैवीनेस आपके सिर पर रहेगा और वो तीन, दो तीन बजे के चक्कर में, हालांकि तीन बजे तक कोई पढ़ता नहीं है। सोने के लिए रात का समय बना है और अच्छी नींद आपको जरूरी है। तो इसमें क्या है कि आपको अच्छी नींद लीजिए, कम से कम आप अच्छी नींद लीजिए पाँच से छः घंटे का, वैसे तो सेवन आवर्स कहते हैं ना, पर आप जरूर लीजिए इसको छः से सात घंटे, पाँच रहने दो, पाँच पे थोड़ा सा वो होगा, छः से सात घंटे का नींद जरूर लीजिए कंप्लीट, ताकि आपको पढ़ने के वक्त झपकी ना आए। और इस टाइम को आपको मैनेज करना होगा, टाइम को आपको मैनेज करना होगा। तो आप अच्छी नींद लीजिए और समय से उठिए, समय से उठिए, ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप समय से नहीं उठेंगे तो मैंने आपको बताया ना, मैंने महसूस किया है और ऐसे लोगों को देखा है कि वो पूरे दिन चिड़चिड़े हुए रहते हैं, सिर पर एक भारीपन रहता है। तो आप सोते किस लिए हो? ताकि आपको फ्रेशनेस फील आए, आप ऊर्जावान महसूस करो, इसके लिए सोते हो ना। और वो उल्टा आपको आलसी, आलस से देता है, एक ऐसा लगता है कि एनर्जी खत्म हो गई। तो समय पर सोना और जगना ये शुरू से ही कहा गया है। तो अपने आप टाइम को मैनेज कीजिए, टाइम को मैनेज कीजिए और आप देखिए कि आपको रात में कितने बजे तक पढ़ के और कितने बजे तक सो जाना है। तो मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से जैसे आपके पास अभी एक ही जिम्मेदारी है कि आपको पढ़ाई करनी है।
बहुत सारे स्टूडेंट तो ऐसे ही हैं कि आपके पास एक ही जिम्मेदारी है कि आपको पढ़ाई करनी है, तो आपको पढ़ाई करनी है तो अगर आपने नौ बजे तक डिनर ले लिया, नौ बजे तक डिनर ले लिया, डिनर हमेशा लाइट खाओ। खान पान पर मैं बहुत जोर दे रही हूँ, तो डिनर में हमेशा आप लाइट खाइए, ज़्यादा हैवी मत खाइए। और आप थोड़ा कहते हैं हंड्रेड स्टेप चलना चाहिए, हंड्रेड स्टेप्स चलने के बाद आप किताब लेकर बैठ जाइए। बीच में आपको बोरियत महसूस हो या फिर एक ब्रेक चाहिए हो तो एक घंटे बाद दूध पी लो, गरम गरम दूध पी लो, वो आपको एनर्जी भी देगा और नींद भी भगाएगा, तो दूध पी लो आप। पर आप जो है नौ बजे के बाद, मतलब आप दस बजे तक हार्डली पढ़ने बैठ जाओ। तो अगर आप दस से एक बजे तक पढ़ते हो तो कितने हो घंटे हो गए? तीन घंटा हो गया इस समय। भाई आप पूरे दिन का आठ से दस घंटा ही तो आइडियली रखते हो कि मुझे मिनिमम पढ़ना है, मिनिमम मिनिमम इतना घंटा तो पढ़ना ही है। तो आपका तीन घंटा तो यही हो गया आपका। अगर आप एक बजे सो गए, आप ट्वेल्व थर्टी या वन पी एम तक आप सो गए, तो उसके बाद सुबह सुबह अगर आप छः बजे उठते हो, छः बजे, साढ़े छः, सात बजे उठ जाओ, कोई बात नहीं, आप सेवन सेवन ए एम उठ जाओ। मतलब आप टारगेट रखो कि सिक्स टू सेवन ए एम आपको उठ जाना है। और फिर ब्रश व्रश करके आंख पर पानी वानी मार के और आप सो गए, सॉरी पढ़ने बैठ गए। सोने का तो आप आपके मन की बात कह दी मैंने कि सो गए, आपका मन करता है उठने के बाद भी सोने का। तो सात बजे से लेकर और फिर आप ब्रश व्रश करके आप बैठ गए हैं, फिर टेन ए एम तक बैठ गए, तो छः घंटा तो आपने यही मैनेज कर लिया। इसका दूसरा भी ऑप्शन हो सकता है आपका, दूसरा भी ऑप्शन हो सकता है कि आप सो जाओ डिनर करने के बाद, अगर आपको जल्दी सोने की आदत है। डिनर करने के बाद आप सो गए और सुबह उठ गए चार बजे, जो कि एकदम आइडियल टाइम होता है उठने का, फोर एम, जो चार बजे जिनको उठने की आदत है, आप लोगों में से कई लोगों को होगा, तो मैं आप लोगों को ये कह सकती हूँ कि आप पर ईश्वर का आशीर्वाद है। ये सबसे अच्छी हैबिट होती है जो सुबह उठ जाते हैं। अब चार बजे से आप उठे उठे अपना बीच बीच में ब्रेक लेते हुए ब्रेक लेते हुए आपने अगर पढ़ाई कर ली नौ बजे तक, तो पाँच घंटे की पढ़ाई तो यही हो गई आपकी, यहीं पर पाँच घंटे की पढ़ाई हो गई।
तो ये जो है आपका, आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से मैनेज करते हो। लेकिन जो लोग ये कह के कि झपकी मार मार सोते रहते हो, पढ़ते रहते हो, टाइम पास करते रहते हो और कहते हैं अच्छा दो बज गया, चलो दो बजा, अब मैं कल दोस्तों से कहूँगा कि मैं दो बजे तक पढ़ रहा था, तीन बजे तक पढ़ रहा था, मैं सुबह चार बजे सोया हूँ, ये सिर्फ कहने के लिए होता है। मैंने प्रैक्टिकली इसको फील किया है, फील किया है इसको प्रैक्टिकली, और मैंने लोगों को देखा है। तो जैसे मैं अपना, मैं आपको बता रही हूँ कि मैं, मेरी रूममेट थी, तो वो ग्यारह बजे तक, मतलब लगभग साढ़े दस ग्यारह तक वो घूमा करती थी और उसके बाद वो पढ़ने बैठ जाती थी। और उसके बाद मैं बैठी रहती थी लगभग, मतलब आठ नौ बजे से मैं बैठी रहती थी, क्योंकि उस टाइम पर काम ही सिर्फ पढ़ाई करना था, तो मैं अपना कुछ भी खाओ के मैं पढ़ने बैठी रहती थी। तो मैं, मेरा जब सोने का टाइम होता था तो जैसे वो पढ़ने पढ़ने बैठती थी तो मैं मैक्सिमम बारह बजे तक जगती थी। पर बारह बजे तक जब मैं उसी टाइम मैं देखती थी कि वो झपकी या झपकियाँ लेना शुरू कर दिया है, और फिर धीरे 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 मैं देखती थी कि किसी भी तरह से वो झपकी मार मार के फिर उठती थी, फिर पढ़ती थी, किसी भी तरह से वो एक डेढ़ बजे से ज़्यादा वो जग नहीं पाती थी। लेकिन वो सवेरे बहुत लेट सोकर उठती थी, क्योंकि आपके दिमाग में ये है कि मैं बहुत लेट सोई हूँ तो मैं लेट ही उठूंगा, तो आपके दिमाग में ही रहता है। तो ऐसे कई लोगों को मैंने देखा। तो सब ये अपना तो खाने पीने का और समय से उठने का ये अपना एक वो बना लीजिए आप, ये बहुत ज़रूरी है। और रोज़ नहाइए, डेली नहाइए, क्योंकि बिना नहाए एक अलग ही भारीपन महसूस करते होंगे आप। अगर आपको लगता है कि नहाने की वजह से नहीं है, पर ये सच ये है कि वो नहाने की वजह से ही है। अगर नहीं नहाएंगे तो फ्रेश भी नहीं फील होगा। इसीलिए स्नान ध्यान बनाया गया है कि सुबह उठिए, ब्रश कीजिए, नहाइए धोइए। तो चलो अर्ली मॉर्निंग उठते हो तो मत नहाओ, लेकिन नौ बजे उठ गए तो जो ब्रेकफास्ट है वो बिना नहाए मत करो। आदत डाल लो कि बिना नहाए मैं ब्रेकफास्ट करूंगा ही नहीं, ठीक है। अब दूसरे नंबर पर क्या होना चाहिए? दूसरे नंबर पर, अब दूसरे नंबर पर होना चाहिए जो सारे कहते हैं वही मैं भी कहूंगी। ये मतलब आप ये समझ लीजिए कि आ, समय का प्रबंधन एक बहुत ज़रूरी चीज़ है आपके लिए, जो कि मैंने अभी आपको पिछले स्लाइड में बताया भी। तो समय प्रबंधन, यूपीएससी की तैयारी में बारह घंटे पढ़ना है, चौदह घंटे पढ़ना है, सोलह घंटे पढ़ना है, ये सभी कहते रहते हैं, लेकिन पढ़ते बहुत कम लोग हैं। जो पढ़ते हैं वो सेलेक्ट हो जाते हैं। तो आप अपना एक टाइम, एक बढ़िया टाइम टेबल ज़रूर बनाइए जिसमें आप वास्तविक रूप से जिसमें आप पढ़ते हैं, एक बढ़िया टाइम टेबल बनाइए आप अपना। तो अब इसमें जैसे कि आप टारगेट करो, शुरू में जब जब तैयारी जिन्होंने शुरू की है तो वो टारगेट करे कि कम से कम छः घंटा, कम से कम छः घंटा आप पढ़ लो। ये कहना आसान है, लेकिन छः घंटा पढ़ना भी आसान नहीं है, कॉन्सेंट्रेट होकर, और ये प्रोडक्टिव होना चाहिए आपका। अगर पढ़ रहे हो तो पढ़ ही रहे हो, पढ़ रहे हो तो पढ़ ही रहे हो आप, ठीक है। तो पढ़ मतलब पढ़ने का मतलब ये नहीं होता कि आप किताब लेके बैठे हो। तो छः घंटे करो, फिर धीरे धीरे आप अपने आवर्स को बढ़ाते जाओ, क्योंकि जैसे जैसे आप अपने कोर्स में इंगेज होंगे ना, जैसे जैसे कोर्स में इंगेज होंगे आपको खुद ही पता चलने लग जाता है कि इतना काफ़ी नहीं है, इतना काफ़ी नहीं है, तो आपको अपने आवर्स बढ़ाने पड़ते हैं। तो आपका सुबह उठने से लेकर सुबह उठने से लेकर और रात को सोने तक, ठीक है, लेकर सोने तक का सोने तक का आपका पूरा का पूरा आपका टाइम टेबल होना चाहिए, एकदम एकदम स्ट्रिक्ट कि मैं इतने बजे उठूंगा, फिर सुबह इतने घंटे पढ़ूंगा, फिर मैं दोपहर को इतने इतने घंटे पढ़ूंगा। अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हैं और आप फुल फ्लेज तैयारी कर रहे हैं तो दोपहर का टाइम भी आपके पास है, शाम का टाइम भी आपके पास है। तो उन अपना अपना मॉर्निंग, ठीक है, इसमें अपना सुबह दोपहर, सुबह दोपहर और शाम, रात, ये पूरा अपना बनाइए, मैं क्या क्या करूँगा, क्या क्या करूँगा, पूरा पूरा अपना बनाइए। और इसमें जो है आप ये भी बनाइए कि मुझे कौन सा सब्जेक्ट कब पढ़ना है, ठीक है। तो ये भी, ये एक बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है कि आप अपने टाइम को अच्छी तरह से मैनेज करें। इधर उधर अच्छा पढ़े हैं तो पढ़े हैं, कहीं चले गए, मूवी देखने चले गए, अच्छा अभी चैट दोस्त के साथ आप मोबाइल पर चैट कर रहे हैं तो चैट ही चल रहा है आपका।
चैट कर रहे हैं तो चैट ही अच्छा पढ़ लेंगे, अरे क्या है वो तो मैं उस समय बैठूंगा तो खींच दूंगा, इतने घंटे तो पूरे करने, नहीं होता, ये होता नहीं है। तो ज़रूरी ये है कि आप बिल्कुल जो है अपने टाइम को पूरा अपना रूटीन बना लें। तो ये पूरा ये रूटीन है आपका कि मैं क्या करूँगा, और टांग दो स्टडी टेबल के ऊपर और देखो कि आपने जो छः या आठ घंटे या दस घंटे जो आपने प्लान किया है पढ़ने का, वो इसमें निकल रहा है कि नहीं। और फिर इसमें आपने दस घंटे को जब सेट कर दिया तो दस घंटा सेट करने के बाद आपको पढ़ना क्या है, पढ़ना क्या है। तो ये भी जरूरी है, ये भी जरूरी है कि पढ़ना कैसे है, पढ़ना कैसे है। तो हमेशा आप लोग बुक लिस्ट बुक लिस्ट कहते रहते हो कि बुक लिस्ट दो, बुक, आप में से सभी स्टूडेंट के पास बुक लिस्ट जरूर होगा। नहीं होगा तो आप मेरे नाम से भी बुक लिस्ट, Unacademy, Rinku Singh आप सर्च कर सकते हो, आपको बुक लिस्ट मिल जाएगी। मेरी तरह और भी एडुकेटर्स हैं, उन्होंने भी बुक लिस्ट दी हुई है। तो आपको जो अच्छी किताबें हैं, जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं, वो आपको मिल जाएंगी। अब उसमें से सब्जेक्ट वाइज आपको तैयारी करनी है, सब्जेक्ट वाइज तैयारी करनी है। तो अब जो जैसे कोई भी सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट आप उठाते हो, एक बार में आप कई सब्जेक्ट मत पढ़ो, मैं कई बार बता चुकी हूँ ये बात। तो एक बार में आप दो सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट बहुत है, या फिर मैं तो ये कहूँगी कि सबसे बेस्ट यही होता है कि आप एक सब्जेक्ट लेकर चलो। पर अगर टाइम कम है, टाइम कम है, जैसे 2021 वाले हैं, अब 2021 वालों के लिए अगर जीएस की तैयारी करने के लिए पाँच महीने से ज़्यादा टाइम नहीं है आपके पास, तो आप क्या इसमें जैसे दो सब्जेक्ट लेकर चल सकते हो आप पैरेलली, क्योंकि आपका इसी में जो है रिवीजन भी करना है, तो आपका एक बार पूरा तैयार हो जाना चाहिए। और कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी, ये तीन ऐसे सब्जेक्ट हैं जो बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं आपसे, बहुत ज़्यादा। एक महीना टारगेट तो करते हो, लेकिन एक महीने में ये होता नहीं है। तो आप इसमें से, इसमें से सेलेक्टिव पढ़िए, हमेशा सेलेक्टिव पढ़िए। सब में एक एक चैप्टर को पूरी तरह से जरूरी नहीं है पढ़ना, मतलब उसको आप थोरोली पढ़ जाओ जिस सेक्शन से क्वेश्चन ही नहीं आता है। हालांकि बैलेंस पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, बैलेंस पढ़ाई ज़रूरी है, आप किसी को भी एकदम छोड़ नहीं सकते। फिर भी आप चार पाँच साल का पेपर लगाते हो तो आपको यूपीएससी का नेचर पता चल जाता है कि कहाँ से क्वेश्चन करती है यूपीएससी।
तो यूपीएससी जो क्वेश्चन फालतू फैक्ट्स पर कम करती है, प्रीलिम्स में फैक्ट्स भी आते हैं बट कॉन्सेप्चुअल होते हैं वो। तो आपको एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी की ज़रूरत है। और यूपीएससी का जो नेचर है वो हमेशा वो देखती है कि आपको उस विषय की समझ है कि नहीं है। तो जितने भी पारिभाषिक शब्द हैं, जितने भी टर्म्स हैं, वो आपको क्लियर होना चाहिए, टर्म्स क्लियर होने चाहिए। अगर मैं हिस्ट्री की बात करूं तो हिस्ट्री में जैसे अगर यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेते हैं मौर्य की या फिर मुगल की। अब आप पूरा मुगल वंश पढ़ने लग गए, मुगल वंश पढ़ने लगे तो आप आ, आ, सभी शासकों का लाइन बाय लाइन पढ़ रहे हो कि अकबर के टाइम पर क्या हुआ था, जहांगीर के टाइम पर क्या हुआ था, शाहजहां के समय क्या हुआ था, फिर औरंगजेब ने क्या क्या किया था, फिर परवर्ती मुगल पढ़ रहे हो कि फिर ये आया था, फिर ये आया था, इसने ये किया, इसने ये किया। तो आपको इतना इस पे ऐसे समय लगाने की जरूरत नहीं है। आपको सीधा का सीधा सीधा मुगल पर करना है कि मुगलों के समय सामाजिक स्थिति कैसी थी, आर्थिक स्थिति कैसी थी, राजनीतिक राजनीतिक स्थिति कैसी थी, कला एवं संस्कृति का कैसे विकास हुआ था और उसमें इन शासकों का क्या योगदान रहा। तो जब भी आप प्रशासनिक नीति पढ़ोगे, राजनीतिक और प्रशासनिक नीति, तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा अकबर, अकबर पढ़ना ही पड़ेगा कि उसने मनसबदारी जागीरदारी शुरू किया था, जहांगीर ने उसमें सिंह अस्पा दुअस्पा जोड़ दिया था। तो ये इस तरह से उनका रोल पढ़ो उसमें। ऐसे एक एक शासकों को ऐसे रटने की जरूरत नहीं है। और किस तरह से पेटीकोट गवर्नमेंट, नूर जहां का प्रभाव, तो जैसे ये सब आप जब पढ़ते हो, पढ़ने के दौरान पता चल जाता है। पर बहुत ज्यादा इस तरह के राजनीतिक प्रपंच, जैसे आज के डेट में आप करेंट अफेयर पढ़ते हो ना, तो करेंट अफेयर पढ़ते हो आप, तो करेंट अफेयर में आपको हम कहते हैं कि वो सब हेडलाइन पढ़ने की जरूरत नहीं है कि कांग्रेस ने क्या बोला बीजेपी के लिए, बीजेपी ने क्या बोला कांग्रेस के लिए, ये सब जरूरत नहीं है होता पढ़ने का। जो मेन सरकार ने जो एग्रीमेंट किया है, सरकार ने कुछ योजनाएं बनाई हैं, कुछ प्लानिंग्स किए हैं, कुछ आर्ट एंड कल्चर में हुआ है, कुछ एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई मुद्दा है, कुछ इकोनॉमिक्स में आरबीआई ने कुछ डिसीजन लिया है, तो वही आप पढ़ते हैं। बिल्कुल उसी तरह से आपको इसमें पढ़ना है। पर ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि इनके टाइम पर प्रशासनिक नीति कैस क्या थी, समाज की स्थिति क्या थी, कला एवं धर्म कैसा था, कला धर्म, कला में सब स्थापत्य कला, चित्रकला सब आ जाएगा, तो ये सब बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। इसी तरह ज्योग्राफी आप पढ़ते हो तो ज्योग्राफी में ज्योग्राफी में भी आपको लैंडफॉर्म्स कैसे हुए, ठीक है, लैंडफॉर्म्स कैसे हुए, और इसमें आपका जो है मान लो ओसिन है, ठीक है, ओसिन है, जो है माउंटेन्स हैं और क्या है, प्लेन्स एरिया है, यही है ना, तीन है आपका। इन तीनों में, इन तीनों में मुख्य मुख्य क्या है, अब ओसिन में आपको तो हमेशा याद रहते हैं सारे, पर उसमें करेंट्स कहाँ कहाँ पे कोल्ड करेंट है, कहाँ कहाँ पर हॉट करेंट है, गर्म जलधारा, ठंडी जलधारा। तो आपने पूरा दिमाग में ये लगाया कि पहले आपने लैंडफॉर्म्स पढ़े, लैंडफॉर्म्स में प्लेन एरिया में क्या है, पहाड़ों में कहाँ कहाँ पर कि पहाड़ हैं, कौन कौन से पहाड़ हैं, और नदियाँ कौन कौन सी बहती हैं, अगर वाटर पढ़ा तो, वाटर बॉडी पढ़ा तो। तो इस तरह से आप दिमाग में कॉन्सेप्ट बनाइए। तो बहुत ज़रूरी है कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है। अब इसमें जो है, अब इसी में आप मतलब सारे वो पढ़ पढ़ने लग जाते हो कि प्लेट विवर्तनिकी क्या है, ठीक है, प्लेट टेक्टोनिक्स क्या है, वर्षण पढ़ते हो कि बारिश कैसे होती है। तो ये सब आपका मतलब ज्योग्राफी को पूरा ऐसे बांट दिया आपने, बांट दिया, उसमें फिजिकल फिजिकल ज्योग्राफी बांट देते हो। फिर आप तो आपको का क्या है कि पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट होना चाहिए। इसी तरह से पॉलिटी में है आपका, पॉलिटी भी एक बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन पॉलिटी में sorry I am so sorry, ये लाइट गई नहीं थी, कुछ ऐसा फ्लक्चुएशन सा हो रहा है, ठीक है, एक सेकेंड दीजिए मैं चेक करूं। ओके, हाँ जी, तो अभी फ्लक्चुएशन हुआ था इसलिए मैंने चेक किया। तो मैं आप लोग को यही बात कर रही थी कि सेलेक्टिव पढ़िए हमेशा। मैं थर्ड नंबर पर आपको ये बता रही थी कि कैसे पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ठीक है, ये बता रही थी मैं। तो हमेशा सेलेक्टिव पढ़िए, सेलेक्टिव पढ़िए यानी महत्वपूर्ण विषयों को पढ़िए। इस पर अब खत्म करना चाहूंगी बात मैं। महत्व तो पहला पहला जो है सिर्फ महत्वपूर्ण विषय पढ़िए और रटना नहीं है, रटना नहीं है, क्या करना है, कॉन्सेप्ट बनाना है, कॉन्सेप्ट बनाना है आपको, क्योंकि यूपीएससी अब आ, पूरे ज्योग्राफी के क्वेश्चन उठाकर देखो तो आपको अभी 2016, 17, 18, 19 का तो एक क्वेश्चन आपको प्लेट विवर्तनिकी पर दिखेगा, नहीं तो पूरा इंटरलिंक्ड है। और विकास से संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं और किसी भौगोलिक क्षेत्र का उस विकास में कितना संबंध है ये पूछा जा रहा है। तो आपको कॉन्सेप्ट बनाना है और हिस्ट्री को ज्योग्राफी से इंटरलिंक्ड कर दिया, पॉलिटी से इंटरलिंक्ड कर दिया, इकोनॉमिक्स, एनवायरनमेंट इसको इंटरलिंक्ड कर दिया। तो आपको ये सारा सभी विषयों को, सभी विषयों का, सभी विषयों का एक समन्वित, सभी विषयों का एक समन्वित नजरिया बनाना है आपको। एक समन्वित, समन्वित समझ गए ना आप, एज ए होल एक समन्वित नजरिया विकसित कीजिए। और कहीं से कुछ भी सवाल आए, आप अपने ज्ञान को जो आपने इकोनॉमिक्स में लिया है, जो आपने साइंस, साइंस एंड टेक में लिया है, आपने जो पॉलिटी में लिया है, आपने जो एनवायरनमेंट में लिया है, हिस्ट्री में लिया है, आप उस नॉलेज को प्रश्न के हिसाब से, प्रश्न के हिसाब से आप प्रेजेंट कर सकें। उस हिसाब से, उस तरह से आपको अपना डेवलप करना है। Hindi medium का सिलेक्शन इसीलिए नहीं हो रहा है, बहुत कम स्टूडेंट इस अप्रोच को पकड़ पाते हैं। अच्छा, रैंक पर मैं डिस्कशन नहीं करूंगी कि फिर मतलब पास होते हैं रैंक क्यों नहीं आता, इस पर तो मैं अभी बात नहीं करूंगी, पर सेलेक्ट होना भी बहुत मैटर करता है। और मैंने देखा है, मतलब मैं Unacademy पर पढ़ा रही हूँ, अपने इंस्टीट्यूट में पढ़ाया था, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि आप ये कह सकते हो कि इस तरह से पढ़ना ही नहीं चाहते। वो हर हर विषय पर नोट्स दे दो, एकदम प्रश्न बनाकर दे दो। यूपीएससी का हमने माइंड रीड नहीं किया है, हम एडुकेटर्स ने। आप भी माइंड रीड करने का मतलब कि ये आ, कि क्वेश्चन वो कैसा देगा, माइंड रीड करना है यूपीएससी का, माइंड रीड करना है कि वो किस तरह के प्रश्न पूछ रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऐसे इंटरलिंक्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं, ले, लेकिन हम ये नहीं प्रिडिक्ट कर सकते कि यही क्वेश्चन आएगा। तो क्वेश्चन हमेशा जो आपने पढ़ा है उसी पर आता है, केवल आपको उन तथ्यों को रखने आना चाहिए, और वो तब आता है जब आपके पास कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होती है, एक समन्वित एक समन्वित अवधारणा का आपके भीतर विकास हो चुका होता है। तो ये कैसे होगा, ये कैसे होगा? तो हर विषय को समझिए, हर विषय को समझिए, उसको पढ़िए और समझिए। सिर्फ पढ़ना और याद करना, पढ़ उस समय याद हो जाएगा, फिर भूल जाओगे, फिर रिवाइज करोगे याद हो जाएगा, फिर भूल जाओगे। लेकिन एक बार उसको अगर समझ लिया, एक बार आपने उसको समझ लिया तो फिर उसके बाद नहीं भूलोगे। समझ लिया, उस पर एनालिसिस कर लिया, फिर नहीं भूलोगे आप। तो ये कैसे कमांड होगा आपका, ये कमांड कैसे होगा? तो चौथे नंबर पर मैं आपको बता रही हूँ, सेल्फ नोट बनाइए। यानी सेल्फ नोट्स का मतलब खुद अपना अपना नोट्स बनाइए आप, अपना नोट्स।
ना कोचिंग के नोट्स पर रहो, ना ही बाजार के नोट्स पर रहो, ना ही किसी दोस्त के दिए हुए नोट्स पर रहो। अपना नोट्स बनाओ। जब तक पकाओगे नहीं तब तक तब तक दिमाग में दिमाग में पकाना है उसको। खुद पकाओगे तो कभी नहीं भूलोगे। और कई बार मैंने कहा है कि सुपाच्य भी होता है अपना पकाया हुआ भोजन। तो अपना नोट्स बनाइए। मैंने Unacademy पर अपना जो कोर्स शुरू किया है, स्टूडेंट भागते हैं, मुझे पीछे पड़ना पड़ता है उनके उनके पीछे पड़ के नोट्स बनवाना पड़ता है। वो चाहते हैं मैं ही सब कुछ दे दूं, सब कुछ मैं बना बना कर दे दूं उनको, वो यही चाहते हैं। वो खुद बनाना ही नहीं चाहते, वो बस पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो, नोट्स दे दो। आपका भी टेलीग्राम पर कम से कम रोज ऐसे बीस मैसेजेस आते हैं कि मैम नोट्स दे दो, नोट्स दे दो, नोट्स दे दो। और आप अपना नोट्स जब तक नहीं बनाओगे, वो दूसरे के नोट्स से आप रटोगे बस। तो आपने क्या किया, फर्स्ट स्टेप नोट्स बनाने में जो फर्स्ट स्टेप आपका होना चाहिए, पढ़ा, एक बार में पढ़ा, फिर दूसरी बार पढ़ा, फिर दूसरी बार पढ़ा, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको अंडरलाइन किया, अंडरलाइन किया आपने। उसके बाद फिर तीसरी बार, फिर उसके बाद तीसरी बार अब आप खुद उसका वो शुरू करो, इंपॉर्टेंट नोट्स को नोट करना कि इसमें क्या क्या था। तो कोई भी ऐसा टॉपिक लेते हो तो आप उसका मतलब हर टॉपिक का, हर टॉपिक के कुछ एस्पेक्ट्स होते हैं, उन सभी एस्पेक्ट्स को आप नोट करो। जैसे मान लो मौलिक अधिकार है, पॉलिटी का हम फंडामेंटल राइट्स लेते हैं, तो पॉलिटी का जो फंडामेंटल राइट्स है तो आपको जैसे एक बार में याद नहीं होता, दो तीन बार में आप याद करते हो कम से कम, मतलब वो भूल जाता है। शुरू पहली बार में वो वो एकदम से दो बार पढ़ के, तीन बार पढ़ के पूरी तरह से याद कर लेना शुरुआत में थोड़ा मुश्किल होता है। जैसे हम लोग को अब बहुत ईजी लगता है, लेकिन जब पढ़ाई शुरू की थी तो भूल जाते थे, तो उसमें तो कोई बात नहीं। आप आर्टिकल्स कैसे याद करें, एक मतलब सिंपल मैं आपको तरीका बता रही हूँ कि मतलब आपको सभी आर्टिकल्स जो इम्पोर्टेंट हैं, जहाँ से डायरेक्ट आर्टिकल से क्वेश्चन आता है, या आपको कई बार अपने आंसर राइटिंग में उन आर्टिकल्स को मेंशन करना पड़ता है, उसका एक अपना हैंड रिटन चार्ट बनाकर वहां पर चिपकाओ जहां पर आपकी निगाह पूरे दिन में कम से कम दस बीस बार जाती हो।
या ज, ज, आप जहां इर्द गिर्द ही रहते हो वहां चिपका दो, देखते देखते याद हो जाएगा। तो अब मैं सिर्फ ऐसे याद करके आप इस पर आंसर नहीं लिख पाओगे। अब इस पर आप देखोगे पीवाईक्यूज, पीवाईक्यूज बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी। आपका सेल्फ नोट्स बनाने का ये सबसे बढ़िया जो तरीका है वो है पीवाईक्यूज। और ये पीवाईक्यूज दोनों का देखो, प्रीलिम्स का भी और मेंस का भी। आप ये दोनों काम कर सकते हो कि आप टॉपिक को आपने पढ़ने से पहले ही देख लिया, टॉपिक को पढ़ने से पहले अगर देखोगे तो पढ़ते हुए ही पढ़ते हुए ही आपका वो पता चलेगा कि अच्छा ये आया था, ये आया था, अच्छा ये तो देखा था क्वेश्चन में। तो टॉपिक शुरू करने के पहले भी उस पर क्वेश्चन देख सकते हो कि जैसे आपने आपने अगर फंडामेंटल राइट्स पढ़ना शुरू किया है तो फंडामेंटल राइट्स पर कैसे कैसे क्वेश्चंस आए हैं, मौलिक अधिकारों पर कैसे कैसे प्रश्न आए हैं, आपने पहले ही देख लिया। तो जब आपने पहले देख लिया तो पढ़ोगे तो आपको पता है कि यहाँ से ऐसे ऐसे प्रश्न बनता है। तो किसी भी टॉपिक पर ये बहुत जरूरी है जानना कि प्रश्न कैसे आता है, बहुत जरूरी है। प्रश्न कैसे आता है ये बहुत जरूरी है जानना, तभी आप उस टॉपिक को पढ़ उस समझते हो, उसी तरह से आप उसको पूरे आत्मसात करते हो। तो टॉपिक को आत्मसात करना बहुत जरूरी है। तो आप जब इस पे पीवाईक्यूज आपने देख लिया प्रीलिम्स और मेंस का, तो इस पर आप नोट्स बनाओगे तो नोट्स में सारे फैक्ट्स आपने डाल दिए, तो सारे फैक्ट्स में तो आपने फंडामेंटल राइट्स में मतलब आपका ये बारह से लेकर बारह से लेकर और पैंतीस तक, आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक के जितने मौलिक अधिकार हैं आपके, वो आपने लिख लिया। फिर उसके बाद आप क्या इस पर लिखोगे, उसके बाद आपने पीवाईक्यू मेंस की पढ़ रखी है, तो मेंस की आपने पीवाईक्यूज पढ़ रखी है, तो ये किस तरह से ये नागरिक नागरिक स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, समानता, नागरिक स्वतंत्रता, समानता, भेदभाव, ठीक है, इन सब चीजों को वो किस तरह से रक्षा करता है, प्रोटेक्ट करता है। सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट का इसमें क्या रोल है।
लोकतंत्र किस, लोकतंत्र में इसका क्या योगदान है, किस तरह से लोकतंत्र में, लोकतंत्र का ये नींव है, मजबूत बनाता है ये नागरिकों को एक लोकतंत्र का स्वतंत्र नागरिक के तौर पर ये क्या अधिकार देता है, तो नागरिकों के अधिकारों से संबंधित है ये, तो ये क्या अधिकार देता है, इस पर जो है सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय का की जो इसमें भूमिका है, जिसको हम कहते हैं कि गार्ड है वो सर्वोच्च न्यायालय पूरी तरह से मौलिक अधिकारों को लागू करवाने में सर्वोच्च न्यायालय अपनी भूमिका निभाता है, सीधा रिट जारी करता है। तो रिट जो पांच रिट्स होते हैं वो भी आपके पास लिखा होना चाहिए, और वो रिट्स उनकी क्या भूमिका है, और इसमें इसमें मौलिक अधिकारों पर युक्तियुक्त युक्तियुक्त जो निबंधन लगाया जाता है, यानी इस पर तेरह कहता है कि किसी भी तरह से इसको रोका नहीं जा सकता। इस पर विवाद हुआ, केशवानंद भारती, गोलकनाथ, जितने इस पर विवाद हैं, इस पर जितने विवाद हैं वो भी आपने कर लिए। मैं एक तरीका, एक, एक, एक टॉपिक लेकर तरीका आपको बता रही हूँ बस। तो इस पर जितने विवाद हैं, मौलिक अधिकारों को कब कभी भी मतलब कब कब रोका जा सकता है, और इस पर विवाद हुए, कब कब रोका जा सकता है, युक्तियुक्त निबंधन इस पर कब कैसे लगाया जा सकता है, और इस पर जो विवाद हुए हैं, ये सारा बत्तीस की अनुच्छेद बत्तीस, आर्टिकल थर्टी टू बाबा साहब वाला, जिसको इन्होंने भारतीय संविधान का आत्मा कहा, तो बत्तीस अनुच्छेद बत्तीस का महत्व, बत्तीस के महत्व को अच्छी तरह से उसको, तो इसमें इस ये सारे जो टॉपिक्स हैं आपने इसको समझा, आपने इसको खूब अच्छी तरह से समझ लिया। अब इस पर जैसे भी क्वेश्चन आएगा आप लिख पाओगे। तो क्वेश्चन को आपको इसी तरह से सरसरी तौर पर पढ़ने से नहीं होगा, पढ़ के समझो और अपने नोट्स वैसे ही बनाओ। तो अब आपने मतलब इसमें कुछ कुछ पॉइंट्स लिखते चले जाओगे कि विवाद में कौन कौन सा हुआ, रीट्स जारी की जाती हैं, कब जारी की जाती है, कैसे, आपने सब समझ लिया। अब उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर जो है रीट्स में आप देखोगे कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों को जारी करने का ये अधिकार है। तो इन दोनों में क्या फर्क है, दोनों में क्या फर्क है, तो इन सब में पॉइंट्स डालते चले जाओ। तो सारे टॉपिक को ऐसी रेडी करना है आपको, प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से आपको तैयार करना है। अब इस पर आपको, अच्छा नहीं अभी मुझे बाकी है, अभी अभी तो मैंने मेन बात आपको बताई ही नहीं, जिसे आप सब भागते हो, जिसे आप सब भागते हो, तो मुझे वो बताना है आपको। और मुझे बहुत दुख होता है जब आप लोग भागते हो। पांचवें नंबर पे, वो चौथा नंबर था ना, पांचवें नंबर पर राइटिंग स्किल, ठीक है, राइटिंग स्किल डेवलप करो, लिखने की आदत डालो, लिखने की आदत डालो, आदत शुरू से, शुरू से डालो। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं शुरू में ही आंसर राइटिंग करने लग जाएंगे तो कॉन्फिडेंस हिल जाएगा, पर कब करोगे? तो जैसा कि मैंने आपको एक मौलिक अधिकार का एग्जाम्पल देकर बताया कि आपको ऐसे ऐसे इसको तैयार कर लेना है, तो अब इस पर अगर इतने एंगल से आपने तैयार कर लिया तो इस पर पीवाईक्यू लिखो। जो मेंस का क्वेश्चन आया है, जो प्रीलिम्स का एमसीक्यूज लगाओ, एमसीक्यूज लगाओ और इस पर जो मेंस में आपका आया है उसको लिखो, अब भी लिखो और लिखते हुए आगे बढ़ो। तो अपना, और लिखना कैसे है, जब पहला क्वेश्चन लिखोगे खुद समझ में आ जाएगा, कमी है, कमी है, आपको समझ में आ जाएगा। धीरे धीरे अपनी कई कमियां समझ में आएंगी कि स्पीड नहीं हो पाता, तेज गति से आप नहीं लिख पाते, हैंडराइटिंग साफ नहीं है, हैंडराइटिंग साफ नहीं है, ठीक है, हैंडराइटिंग साफ नहीं है, आप शुरुआत कैसे करें, इंट्रो, इंट्रो कैसे लिखें, कैसे शुरुआत करें, आंसर राइटिंग में शुरुआत कैसे करें, इसकी सबसे ज़्यादा आपको प्रॉब्लम होती है कि शुरुआत कैसे करें, फिर किस तरह से लिखते हुए अंत करें जबकि आपको नॉलेज है। तो ये धीरे धीरे आपको लिखने से ही आपका जो मेंटर होगा वो आपको बताएगा कि किस तरह से इंट्रो लिखना है, किस तरह से कंक्लूजन लिखना है, आपका मेंटर बताएगा आपको। तो इस तरह से आप राइटिंग स्किल अपना डेवलप कीजिए। शब्दों का चयन अच्छा होना चाहिए। यहाँ यहीं पर इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम की समस्या आती है। आजकल स्पेशल क्लासेस में ले रही थी, आप लोगों में से कुछ लोग मेरे उस स्पेशल क्लास को लेते होंगे।
तो स्पेशल क्लासेस में एक इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट था, ऐसे दो तीन होते हैं। तो जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट होते हैं वो बहुत एग्जैक्ट अच्छे अच्छे वर्ड्स के साथ आंसर राइटिंग करते हैं, और हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स को मैं देखती हूँ कि शब्द चयन अच्छा नहीं होता उनका। और अब जब मैं ये कह रही हूँ खुद एक हिंदी मीडियम से एग्ज़ाम देने वाली एक स्टूडेंट और आज के डेट में हिंदी मीडियम से ही पढ़ाने वाली टीचर, और मैं मुझे ऐसा फील होता है। मैं तो बिल्कुल हिंदी मीडियम वालों को भेदभाव की नज़र से नहीं देखती। आप कहते हैं ना कि यूपीएससी भेदभाव करता है, मैं तो नहीं करती, पर मैं ये चीज़ मैं देख रही हूँ। तो आप शब्दों पर, शब्द के चयन पर ध्यान दीजिए। आपका जो शब्द है, शब्दों का जो प्रवाह है वो अच्छा होना चाहिए। तो ये शब्द आपको अखबार अखबार जो पढ़ रहे हैं, अखबारों की भाषा को आत्मसात कीजिए, कुछ दिन उसी भाषा में बात कीजिए। आप ये अपने फैमिली वालों से कह सकते हैं कि नहीं, मेरे कहने का ये तात्पर्य नहीं था, आप ये कह सकते हैं। तो आप जो है ऐसे धीरे धीरे उसको अपने बोल चाल हर चीज़ में लेकर आइए, तो धीरे धीरे ये हो जाता है। तो यूपीएससी में जो है ये जो डेली हैबिट्स के भीतर एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊंगी, और वो ये मैं बता रही हूँ कि आप फील करना शुरू करो, एक एडमिनिस्ट्रेटर की तरह फील करना शुरू करो, ऑब्जर्व करो चीज़ों को, एनालाइज करो। ऑब्जर्व मतलब जो भी आपके आसपास हो रहा है उसको खूब ध्यान से देखो, क्या हो रहा है, उसके पीछे क्या कारण है, क्या सॉल्यूशन है, इसमें समाज का क्या रोल है या फिर उसमें आर्थिक रोल क्या है, सबको देखना शुरू करो, हर चीज़ को एनालाइज करो। धीरे धीरे जैसे जैसे एनालाइज करोगे वैसे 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 आपका वो शुरू हो जाएगा फिर, ठीक है। और इसमें जो सबसे ज़्यादा आपको हेल्प कर सकता है वो हेल्प करेगा आपको डिस्कशन। दिख रहा है ना आप लोगों को यहाँ, मैं तो मेरा फोटो तो नहीं आ गया है। डिस्कशन बहुत हेल्प करेगा आपको। अच्छा एक ग्रुप बनाइए, एक ग्रुप बनाइए। अकेले बोरियत होने लग जाती है पढ़ते पढ़ते, एक बढ़िया जो ग्रुप होता है वो ग्रुप बहुत हेल्प करता है। और कुछ ऐसी चीज़ें भी वो आपके ग्रुप मेंबर्स आपको बताएंगे जो जिस पर आपने ध्यान नहीं दिया था, तो वो आपको बताएंगे। तो एक अच्छा ग्रुप बनाइए। आज की डेट में कोविड का समय है, कोविड का समय है और मिलना जुलना कम हो गया है। आप एक वो ग्रुप बनाइए, आप व्हाट्सएप ग्रुप बनाइए, व्हाट्सएप पे बनाओ, टेलीग्राम पर बनाओ, वर्चुअल ग्रुप बनाओ।
और उसमें अच्छे लोगों को जोड़ो, अच्छे लोगों को जोड़ो, अपने आंसर राइटिंग उसमें डालो, अपने लिख के अपने आंसर राइटिंग्स डालो। बाकी मतलब वो आपकी तरह सारे सोचने वाले हों। नोट्स जो बनाया है नोट्स उस पर डालो, फिर देखो बाकी लोगों ने अपना नोट्स कैसे बनाया है, आपने कैसे बनाया है। किसी टॉपिक पर जैसे आप चैट करते हो वैसे डिस्कस करो। और अगर ऐसे दो चार दोस्त आपके पास रह रहे हों तब तो कोई समस्या ही नहीं है। अगर ऐसे कुछ दोस्त पास में रहते हैं फिर तो कोई इशू ही नहीं है, ठीक है। तो डिस्कशन बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। और अब एक एक दो पॉइंट और रह गए हैं, मैंने सोचा पांच करके ही आपको बता दूं, पर एक दो पॉइंट और रह गए हैं। जैसे आपने एक बार नोट्स बना लिए, इस तरह से अभी तक तो मैंने आपको बताया कि कैसे आपको विषय की तैयारी करनी है, पर एक बार सभी विषय तैयार हो गए तो रिवीजन, रिवीजन बहुत ज़रूरी है। मिनिमम दो बार, कम से कम दो बार आपके सभी विषय रिवाइज हो जाने चाहिए मिनिमम। मैं दो बार कह रही हूँ, आपको लग रहा है ये तो सिर्फ दो बार, ऐसा मत सोचना, ये बहुत मुश्किल होता है। सारा ख़त्म करके छः महीने में दो बार रिवाइज करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना है, बहुत मैनेज करना है आपको टाइम को, पर आपका ये रिवीजन होना ही चाहिए। तो आप ये कर सकते हैं कि कोई जब सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं, जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं उसके साथ साथ एक विषय, एक विषय आप रिवीजन के लिए रखिए जो कंप्लीट हो चुका है, उस एक विषय को रिवाइज करते हुए चलिए जो कंप्लीट हो गया है साथ साथ। ऐसा कर सकते हैं आप। हालांकि ये आसान नहीं होगा आपके लिए, थोड़ा मुश्किल होगा, पर आपको समय मैनेज करना पड़ेगा। एक टाइम ना अपना मॉर्निंग का या इवनिंग का या फिर आफ्टरनून का कोई एक टाइम स्लॉट, एक टाइम स्लॉट जब रूटीन बनाओ तो एक टाइम स्लॉट डालो रिवीजन का कि इस टाइम में मुझे रिवीजन करना है, दो घंटे का, टू आवर्स का, ज़्यादा नहीं, टू आवर्स का, ठीक है।
और इस टाइम स्लॉट में आप सभी कंप्लीटेड सब्जेक्ट्स को मतलब साइकिल बना दो, पूरा पूरा साइकिल बना दो जो एकदम चलता रहे, चलता रहे, साइकिल बना दो पूरा, चलते रहना चाहिए, ठीक है, चलते रहना चाहिए। और मॉक कभी मिस मत करो। लास्ट में मैं बोलूँगी आपको, लास्ट मॉक, मॉक जितना दे सकते हो उतना दो। मॉक टेस्ट एग्जाम, एग्जाम की तरह जब आपका एग्जाम पास में रहेगा तो जब प्रीलिम्स के पहले, प्रीलिम्स के पहले प्रीलिम्स का मॉक और मेंस के पहले मेंस का मॉक, और इससे भागो, भागना मत, भागना मत, डरना मत। जैसे Unacademy पर मैं करवाती हूँ, बच्चे बहुत बहाना बनाते हैं, इससे डरना मत आप, ठीक है। तो ये कुछ हैबिट्स हैं जो आपको अपने भीतर लेकर आना है और इस तरह से आप चलेंगे तो जरूर आप सफलता, जरूर सफलता आपको मिलेगी। मेहनत करेंगे तो क्यों नहीं मिलेगी, मेहनत करेंगे, दिल से करेंगे और स्मार्ट तरीके से करेंगे, परीक्षा के मांग के अनुसार करेंगे तो सफलता क्यों नहीं मिलेगी, ठीक है। तो अनवरत अनवरत अथक कोशिशों की गूंज जाता है आसमां तक और मिलता है, मिलता है प्रतीक्षित पारितोषिक भी। तो बस रुको मत, रुको मत, डिगो मत, चलते रहो, चलते रहो, ठीक है। तो चलिए फिर एक महत्वपूर्ण घोषणा है। आप लोग भी कह रहे होंगे कि मैम डेट पर डेट दे रही हैं, मैंने डेट हटा ही दिया है। Unacademy की टेक्निकल टीम जो है, कुछ कंटेंट टीम कुछ ज़्यादा ही डिमांडिंग हो गई है, तो खैर वो भी उनका भी अपना तरीका है, सही सोचते होंगे। तो कोर्स तो मैं सबमिट कर चुकी हूँ, अब उसमें टाइम लग रहा है लॉन्च होने में। जैसे भी मतलब मुझे लगता है कि दो चार दिन से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैंने तो एक डेट पच्चीस दिया था, फिर तीस दे दिया था, अभी तीन दिसंबर है, कल का दिया है, पर शायद कल भी शुरू नहीं हो पाएगा, पर हो जाएगा जल्दी और एकदम टाइम के साथ ख़त्म करूँगी मैं, बिल्कुल फरवरी तक ख़त्म कर दूँगी मैं।
तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है आप लोग को, ज्वाइन कीजिए और समय पर ये ख़त्म हो जाएगा बैच, ठीक है। तो जीएस बैच चल रहा है, जीएस बैच चल रहा है सभी पेपर के लिए। और एनसीईआरटी से मैं शुरू करती हूँ, एनसीईआरटी से शुरू कर कर उसमें इम्पॉर्टेंट जो टर्म्स हैं उसको नोट करा कर चेक करती हूँ फिर, और फिर जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनका आधार बनाकर, उनको आधार बनाकर आ, क्योंकि उन्हीं किताबों से प्रश्न आता है, पीवाईक्यूज को देखकर मैं बिल्कुल चैप्टर वाइज चल रही हूँ, नोट्स बनवाती चल रही हूँ। जैसे नोट्स अभी आपको बताया है ना मौलिक अधिकार वाले में, बिल्कुल वैसे नोट्स बनाती हुई चल रही हूँ मैं। तो आप आइए मेरे साथ इस अभियान में। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस साथ साथ चल रहा है, बिल्कुल उसी तरह जैसे मैंने आपको बताया है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी साथ साथ चल रहा है। तो हिस्ट्री सोशियोलॉजी का बैच ऑलरेडी।